Hey everyone, welcome in Soni educational coaching centre. Today we are doing our chapter number 10, The Merchant of Venice. Venice के व्यापारी। The Merchant of Venice is one of the best plays written by William Shakespeare. ये जो प्ले है ये किसके द्वारा रिटर्न किया गया है? विलियम शेक्सपियर के द्वारा रिटर्न किया गया है और इसका नाम है वेनिस के व्यापारी। The chapter summarizes the main plot wherein Antonio was bound to pay one pound of flesh from his body to Shylock, the money lender who hated Antonio. यहाँ पे जो ये चैप्टर है इसके अंदर एक समरी दिखाई गई है जिसमें क्या है, एंटोनियो को अपना एक पाउंड मांस देना है किसको, साइलोक को, जो क्या है मनी लेंडर, जो पैसा उधार पर देता है, और वो एंटोनियो से बहुत ज़्यादा नफरत करता है। Could Shylock take flesh from Antonio body? क्या जो साइलोक है वो एंटोनियो की बॉडी से मांस ले लेगा? Let's read and find out. आओ हम इसको पढ़ते हैं और देखते हैं। इसके अंदर मेल स्टोरी में दे रखा है एंटोनियो, बसानियो, साइलोक, लोरेंजो और ग्राटनियो। इसके बाद फीमेल में है पोर्टिया, नरे, नेरिशा और Jessica. Long long ago there lived a merchant named Antonio in Venice. बहुत बहुत पहले की बात है कि एक व्यापारी था जिसका नाम था एंटोनियो, वो वेनिस में रहता था। He had many trading ship which were sent to distance countries for trade. उसके पास ट्रेडिंग शिप मतलब जो व्यापारिक जहाज़ होते हैं वो बहुत सारे थे और वो जो व्यापारिक जहाज़ थे वो बहुत दूरी तक दूसरे देशों के अंदर व्यापार करने के लिए वो उनको भेजता था। So he was very rich, और इसीलिए वो क्या था, बहुत ज़्यादा अमीर था। His best friend was Bassanio who loved a beautiful lady named Portia. उसका दोस्त था, उसके दोस्त का नाम था बसानियो, और जो एक बहुत ही खूबसूरत लेडी थी जिसका नाम था पोर्टिया, उससे वो प्यार करता था। She was very rich, वो लेडी क्या थी, बहुत ज़्यादा अमीर थी। Bassanio was not a wealthy man, और बसानियो क्या था, ज़्यादा धनी आदमी नहीं था। So he hesitated to go to her, और इसीलिए उसे हेजिटेशन, हिचकिचाहट फील होती थी कि मैं पोर्टिया के पास कैसे जाऊं।
आफ्टर सम टाइम, कुछ दिनों के बाद, मतलब कुछ समय निकल जाता है, उसके बाद he ask Antonio to lend him some money. वो एंटोनियो के पास जाता है और उससे कुछ धन उधार माँगता है, so that he could visit Portia, ताकि वो पोर्टिया के पास जा सके, मतलब वहाँ की वो यात्रा कर सके। And find if she loved him. वो लड़की का नाम भी पोर्टिया है और ये जगह का नाम भी पोर्टिया है कि वो पोर्टिया नामक जगह पर जाकर पोर्टिया के पास जाएगा और उससे जाकर पूछेगा कि वो उसे प्यार करती है या नहीं करती। But Antonio ships were at sea, परंतु एंटोनियो के जो जहाज थे वो समुद्र में गए हुए थे। And he had no money to lend to Bassanio until they return. और जब तक उसके जहाज वापस नहीं आ जाते उसके पास इतना पैसा नहीं था कि वो बसानियो को उधार दे सके। In Venice there lived a Jew Shylock who was a money lender. Venice के अंदर एक यहूदी साइलोक नाम का मनी लेंडर जो पैसा उधार देने वाला था वो वो भी रहता था। Antonio asked Bassanio to go to money lender and borrow money from him on his behalf. Antonio ने बसानियो से कहा कि तुम जाओ और साइलोक के पास जाकर उससे कुछ पैसा उधार ले लो और उसे मेरे बिहाफ पे लेना कि उसका जो कर्जा है वो मैं चुका दूँगा। Antonio hated Shylock for his wicked ways and he had often insulted him and spoken rudely to him. Antonio Shylock से नफरत करता था क्योंकि उसका व्यवहार बहुत ज़्यादा बुरा था, वो उसकी इंसल्ट करता रहता था, बोलते हुए भी वो रूडली बिहेव करता था उससे। For this reason Shylock also hated Antonio. और यही कारण था कि साइलोक भी क्या करता था, एंटोनियो से बहुत ज़्यादा नफरत करता था। And was anxious to take revenge for the insult. और वो हमेशा तैयार रहता था कि मैं किस तरीके से अपना जो बदला है वो मैं एंटोनियो से ले सकूँ। Bassanio Bassanio went to Shylock to borrow the money he needed. अब बसानियो साइलोक के पास जाता है और जितने पैसों की उसे ज़रूरत होती है वो वहाँ से ले लेता है, उधार ले लेता है वो। Shylock was delighted when he heard that Antonio had promised to pay back the loan. और साइलोक ये जानकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है जब उसने ये बात सुनी कि ये जो पैसा बसानियो ले रहा है इस पैसे को एंटोनियो चुकाएगा और वो भी उसका जो लोन, जो भी पैसे वो ले रहा है वो सारे पैसे एंटोनियो को चुकाने हैं। तो ये सुनकर साइलोक बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है।
He thought that his enemy was given to him into his hand. और अब वो सोचता है कि जो दुश्मन है वो तो खुद चलकर मेरे हाथों में आ रहा है। And he made a wicked plan, और उसने एक बहुत ही दुष्ट प्लान बनाया, एक उपाय उसने सोचा। He pretended to be generous and said he would lend Bassanio the money and would not charge him anything for the loan. और मतलब उसने अपने आप को इतना अच्छा, इतना शरीफ दिखाने की कोशिश करता है वो, और वो बसानियो से कहता है कि मैं तुम्हें पैसा भी उधार दे दूँगा और इस पैसे के ऊपर जो लगने वाला ब्याज है वो भी तुम्हें नहीं देना पड़ेगा। मतलब वो अपने आप को अच्छा साबित करने के लिए ये सब कुछ करता है। But Antonio must pay me back in three months, Shylock said. परंतु साइलॉक ने कहा कि ये जो पैसा तुम ले रहे हो ये एंटोनियो को मुझे तीन महीने में वापस लौटाना होगा। And just for for a joke, बस एक उपाय, मतलब एक मजाक के लिए, he must sign a letter promising that I may cut off a pound of flesh from his body if the money is not paid. मतलब वो मजाक करता हुआ मजाक में भी ये बात कह देता है कि जो एंटोनियो है उसे एक कागज़ के ऊपर साइन करके देने होंगे कि अगर वो तीन महीने में ये पैसा नहीं चुका सकता है तो मैं उसके शरीर के किसी भी हिस्से से एक पौंड मांस कट कर लूँगा। Bassanio had no faith in Shylock, लेकिन बसानियो को साइलॉक में बिल्कुल भी विश्वास नहीं था। And did not like Antonio to make such a terrible promise, और ना ही वो एंटोनियो के लिए ऐसा जो टेरिबल प्रोमिस है वो भी वो करना नहीं चाहता था, मतलब डरावने वाला ऐसा प्रोमिस भी वो उसके लिए नहीं करना चाहता था। But Antonio thought that Shylock was really joking and he said, परंतु एंटोनियो ने सोचा कि जो साइलॉक है वो वास्तव में मजाक कर रहा है, और उसने कहा I am indeed indeed contented to sign such a promise. उसने कहा कि मैं ये जो मेरे से सिग्नेचर करवा रहा है, मैं अपने वादे के लिए ये सिग्नेचर करने को तैयार हूँ। Don't be afraid, डरो मत बसानियों की बसानियों तुम डरो मत। My ships will return a month before, मेरे जो जहाज हैं वो एक महीना पहले वापस आ जाएँगे। The money is due, कि उसे तीन महीने में पैसे देने हैं और मेरे जहाज दो महीने के बाद मतलब एक महीना पहले ही वापस आ जाएँगे। And then I shall have three times as much as Shylock has lent to you, और मैं उसे तीन गुना पैसा दे दूँगा जो तुमने अब साइलॉक से लिया है, उससे तीन गुना ज़्यादा पैसा मैं इसे वापस कर दूँगा। And Antonio sign the letter, और एंटोनियो ने उस लेटर के ऊपर सिग्नेचर कर दिए।
Bassanio unwillingly took the money and said goodbye to Antonio. और बसानियो ने क्या किया, बिना इच्छा के, मतलब अपना मन मार के बिना इच्छा के उसने उन पैसों को लिया और एंटोनियो को उसने अलविदा कह दिया और वहाँ से वो चला जाता है। Three month passed and Antonio ships did not return. तीन महीने बीत जाते हैं परंतु एंटोनियो के जहाज वापस नहीं आते। ऑन the other hand, दूसरी तरफ Bassanio and Portia were to be married in Belmont. और बेलमोंट में उन दोनों की, बसानियो और पोर्टिया की शादी होने वाली थी। एट द सेम टाइम, उसी समय पर Bassanio received a letter. Bassanio को एक पत्र मिलता है फ्रॉम his friend Antonio, जो किसने भेजा था, उसके दोस्त एंटोनियो ने भेजा था। ऑन रीडिंग it, इसे पढ़कर ही टर्न सो पेल, उसका चेहरा बिल्कुल पीला पड़ जाता है, वो खुद एकदम पीला हो जाता है। That Portia feared, और ये देखकर पोर्टिया डर जाती है, that his friend must be dead, कि हो सकता है इसका जो दोस्त है वो मर गया है। What is it Bassanio, she asked anxiously. You must let me share the bad news that this letter bring. यहाँ पे वो चिंतित होकर बसानियो से पूछती है कि बसानियो ये क्या है, इसके अंदर जो भी न्यूज आई है इस लेटर में तुम्हें मुझे ये बतानी चाहिए, मेरे साथ शेयर करनी चाहिए। O sweet Portia said Bassanio, Bassanio ने कहा कि ओ प्यारी Portia, here are some of the most unpleasant word that have ever been written, कि यहाँ पर नाखुश करने वाले, दुखी करने वाले ऐसे शब्द हैं जिनको पहले कभी भी नहीं लिखा गया। That have ever been written, जो जिनको पहले नहीं लिखा गया है, जो यहाँ पर अब लिखे गए हैं। The letter told him that Antonio six ships full of riches had all been wrecked at sea and Antonio money had been lost with them. अब इस पत्र के अंदर लिखा गया है कि एंटोनियो के छह जहाज थे जो धन से भरे हुए थे और वो सारे के सारे समुद्र के अंदर बर्बाद हो जाते हैं, वो टूट गए समुद्र के अंदर, <coughs> सॉरी, बर्बाद हो चुके हैं। और एंटोनियो को जो पैसे देने थे, जो एंटोनियो के पास जितने भी पैसे थे वो सारा धन तो जहाज़ों में था और अब एंटोनियो अपना सारा धन भी खो चुका है। And this was not all, Shylock hated Antonio more than ever since his friend और अब जो साइलोक है वो एंटोनियो से और भी ज़्यादा नफरत करने लग गया है। कब से ज़्यादा नफरत करने लगा था कि एंटोनियो का एक दोस्त था Lorenzo, had run away with Jessica. वो जो लोरेंजो था एंटोनियो का दोस्त, वो जेसिका के साथ भाग गया था। His daughter, जो किसकी डॉटर थी, साइलोक की डॉटर थी, और लड़का दोस्त किसका था, एंटोनियो का। तो साइलोक उससे और भी ज़्यादा नफरत करने लग गया था। He was so angry at the loss of his daughter and his money. वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है क्योंकि एक तो उसकी बेटी चली जाती है और दूसरा उसकी बेटी बहुत सारा धन ले लेकर जाती है। That he walk the street crying, और वो चिल्लाते हुए गली में आ जाता है। My daughter, my money, my jewels, मेरी बेटी, मेरा धन, मेरे गहने, जस्टिस, मुझे न्याय दो। फाइंड मी माई मनी, मेरा पैसा मुझे ढूंढ कर दो। एंड my daughter, और मुझे मेरी बेटी भी ढूंढ कर दो। And when he heard that Antonio ships were lost, he was very glad. और जब उसे ये बात पता चल चुकी है कि एंटोनियो के जो जहाज हैं वो सारे के सारे ख़त्म हो चुके हैं, बर्बाद हो चुके हैं, तो अब वो बहुत ज़्यादा खुश था। Now he could revenge himself, अब वो उससे बदला लेगा। On Antonio and on all those who loved the brave young merchant, और वो उन सबसे भी बदला लेगा जो इस यंग मर्चेंट को पसंद करते हैं, इससे प्यार करते हैं। Shylock went to the Duke of Venice. Venice के ड्यूक के पास साइलोक जाता है, मतलब जो राजा थे वहाँ उनके पास वो जाता है। He told him of Antonio bargain and of the letter he had signed. वो ड्यूक के पास जाते हैं और उसे एंटोनियो ने जो उसके साथ सौदा किया था, जिस सिग्नेचर जो लेटर था उसके ऊपर उसने सिग्नेचर किए थे, उनके बारे में वो पूछता है। The duke and many of the merchants tried to persuade Shylock to give him up his cruel revenge, but he would not listen to them. जो ड्यूक थे और भी बहुत सारे व्यापारी थे, उसने उन्हें समझाने की कोशिश की, उसे बहुत ज़्यादा मनाने की कोशिश की कि तुम्हें उसे माफ़ कर देना चाहिए और इस तरीके का बदला तुम्हें नहीं लेना चाहिए, परंतु वो किसी की भी नहीं सुनता है, वो सुनने से मना कर देता है। Antonio can not pay the money said Shylock. Shylock ने कहा एंटोनियो पैसा नहीं दे सकता। He must therefore keep his promise and pay me the pound of flesh.
अब उसे अपने वादे पे पक्का रहना होगा और उसे मुझे अपना एक पौंड मांस देना पड़ेगा। Bassanio was terribly disturbed by the news और ये खबर सुनकर बसानियो बहुत ज़्यादा डर जाता है और वो डिस्टर्ब हो जाता है। He decided that he must return to Venice at once. अब वो डिसाइड कर लेता है, निर्णय ले लेता है कि वो एक बार वेनिस जाएगा and try to save his friend और अपने दोस्त को बचाएगा। Portia had a kind and generous heart and did not try to prevent him going. और जो पोर्टिया होती है वो बहुत ज़्यादा दयालु हृदय की होती है और वो उसे जाने से मना नहीं करती है। Let us be married now she said. उसने उसे समझाते हुए कहा कि आओ हम पहले शादी कर लेते हैं and then you must go to Venice at once और फिर तुम एक बार वेनिस चले जाना। You shall have gold to pay his debt twenty time over and when it is paid bring your true friend here. कि तुम ये सोना भी ले जाना, हमारी शादी होने के बाद जो सोना है इसको भी ले जाना और जो उसका कर्जा है उससे बीस टाइम ज़्यादा का तुम उसे जो कर्जा तुमने ले रखा है उसको वापस कर देना और अपने दोस्त को यहाँ पर ले आना। सो दे वर मैरिड, इसीलिए वो शादी कर लेते हैं। एंड आफ्टर the ceremony, और जब उनके जो सेरेमनी हो जाती है शादी की, Bassanio and Great Gratiano set off for Venice. तो उसका दो जो दोस्त होता है ग्रेटिनो और बसानियो दोनों वहाँ पर जाते हैं Venice. They found that the trial was just beginning, और वो ये देखते हैं कि केस केवल अभी अभी ही शुरू हुआ है। Antonio did not ask for mercy. Antonio किसी भी तरीके की दया के बारे में नहीं कहता है, वो दया नहीं चाहता है। He knew that Shylock hated him too much to be merciful. कि उसे ये पता था कि जो साइलोक है वो उससे बहुत ज़्यादा नफरत करता है, जितना वो उस पर दयालु नहीं होगा उससे कहीं ज़्यादा वो उससे नफरत करता है। Besides a man must keep his promise. इसके अतिरिक्त उसका मानना ये भी था कि एक मनुष्य को अपना वादा हमेशा पूरा करना चाहिए। Otherwise people would think that the merchant of Venice are not honest man. वरना जो वेनिस के लोग हैं वो ये सोचेंगे कि जो व्यापारी है वेनिस के वो ईमानदार व्यक्ति नहीं है। The Duke of Venice who was hearing the case begged Shylock to be merciful.
अब जो वेनिस के ड्यूक थे, जो इस केस को सुन रहे थे, उन्होंने भी साइलोक से प्रार्थना की, उससे बैग भीख मांगी कि तुम्हें दयालु होना चाहिए। Why should I be be merciful? तो साइलोक ने कहा कि मुझे दयालु क्यों होना चाहिए? सेड the Jew, यहूदी ने कहा कि मुझे क्यों दयालु होना चाहिए? I do not love Antonio, मैं एंटोनियो से प्यार नहीं करता। Do all men kill the people they do not love? Asked Bassanio angrily. तो बसानियो ने उससे गुस्से से कहा, क्या तुम किसी इंसान से अगर प्यार नहीं करते हो, लोगों से प्यार नहीं करते हो, तो क्या तुम उन्हें मार दोगे? Don't all men want to harm the thing they hate? Answer answered Shylock bitterly. अब साइलोक ने बहुत ही गुस्से में, बिटरली मीन्स बहुत कड़वे अंदाज में उसने बोलकर कहा, क्या किसी भी इंसान को हम पसंद नहीं करते, उसे क्या हम नुकसान नहीं पहुंचाते हैं? I will give you twice as much as Antonio owes you. मैं तुम्हें जितना भी एंटोनियो को धन देना है उससे दो गुना ज़्यादा धन तुम्हें दूंगा। If you will let him go free, Bassanio said. Bassanio ने कहा कि अगर तुम उसे जाने दोगे, उसे आज़ाद कर दोगे, तो जितना पैसा उसे देना है उससे दो गुना पैसा मैं तुम्हें दूंगा। If you offered me six thousand time, कि अगर तुम मुझे छः हजार गुना मोर देन the amount, जो ये पैसा है इससे छः हजार गुना ज़्यादा पैसा भी अगर तुम मुझे दे देते हो, ऑफर करते हो, ही ओज मी, उसने मुझसे कहा, I should still ask for my pound of flesh, the Jew replied. यहूदी ने कहा फिर भी मैं अपना एक पौंड मांस ही मांगूंगा। How can you hope for mercy if you show none? तुम दया की उम्मीद कैसे कर सकते हो, दया की आशा कैसे कर सकते हो जब तुम खुद आशा नहीं दिखाते हो, जब तुम खुद दया नहीं दिखाते हो। आस्क्ड the Duke, Duke ने पूछा। बट साइलोक आंसर्ड वायलेंटली, परंतु साइलोक ने बहुत ही हिंसक तरीके से उत्तर दिया, I do not want mercy, मैं दया नहीं चाहता, मैं दयालु नहीं बनना चाहता। I want justice, मुझे न्याय चाहिए। Give me my pound of flesh, मुझे मेरा मांस चाहिए, मुझे एक पौंड जो मांस है वो चाहिए।
He began to sharpen the long knife he had brought with him. वो अपने साथ लाया हुआ एक लंबा सा चाकू था जिसको वो तेज करने लग जाता है, जिसकी धार लगाने के लिए स्टार्ट हो जाता है वो। Feeling that his revenge was very near, और मन ही मन में सोचता है कि अब तो उसका बदला पूरा होने वाला है। But at the moment a messenger came to the duke, परंतु उसी समय एक मैसेंजर संदेश वाहक आता है ड्यूक के पास, विद the news, एक खबर लेकर वो आता है, that a clever young lawyer had arrived from another town to plead the case. उसने कहा कि एक बहुत ही यंग वकील आया है, बहुत ही चतुर वकील आया है और दूसरे कस्बे से आया है और वो इस केस को लड़ना चाहता है। Almost at once the lawyer entered, लगभग जो वकील होता है वो अंदर एंटर करता है, accompanied by his clerk, और उसके साथ उसका क्लर्क भी होता है। They both looked very young, वो दोनों बहुत यंग दिखाई दे रहे थे। But they brought with in them a written introduction from a lawyer friend of the duke who assured him that the young man was well qualified to plead the case. अब वो अपने साथ एक इंट्रोडक्शन लेटर भी लेके आता है, क्योंकि उसका जो लॉयर फ्रेंड होता है वो ड्यूक, जो ड्यूक का वो दोस्त होता है वकील, और वो ये भी साबित कर देता है कि जो ये यंग मैन आया है ये वेल क्वालिफाइड है और इस केस को ये लड़ सकता है। His wisdom was soon shown by the careful question he asked the Jew. जैसे ही उसने यहूदी से क्वेश्चन, पहला ही क्वेश्चन उसने पूछा तो उससे उसकी बुद्धिमत्ता का अंदाजा लगाया जा सकता था कि वो कितना बुद्धिमान था। When he heard all that Shylock and Antonio had to say, he begged the Jew to be merciful. कि when he heard, जब उसने सुना, ऑल that Shylock, Shylock के बारे में जब उसने सारी बातें सुनी, and Antonio had to say, और एंटोनियो ने कहा, he begged the Jew to be merciful, कि उसने यहूदी से दयालु होने के लिए भीख मांगी। Why should I be merciful, मुझे दयालु क्यों होना चाहिए? टेल मी that, मुझे ये बताओ। शाउटेड शाइलॉक, शाइलॉक चिल्लाता है एंगरली, बहुत तेज गुस्से में शाइलॉक चिल्लाता है और कहता है कि मुझे इसके प्रति दयालु क्यों होना चाहिए।
And the young lawyer made a fine speech और जो युवा वकील था उसने एक बहुत ही अच्छी सा जो स्पीच भाषण था वो बोला उसने telling Shylock of the value of mercy तो उन्होंने साइलोक से कहा कि मर्सी के क्या क्या गुण होते हैं, वो उसे कहता है mercy is twice blessed mercy क्या होती है? जो दया होती है, वो दो गुना ब्लेस करती है, हमें आशीर्वाद देती है। He said उसने कहा it blesses him who give and him who receive ये दोनों को दया दिखाती है दोनों पे, जो इस दया दिखाता है उस पे भी और जो इसको प्राप्त करता है उसे भी। मीन्स दोनों को ब्लेस आशीर्वाद देती है। Great kings are always merciful महान राजा को हमेशा दयालु होना चाहिए। And God himself is known to be full of gentleness and mercy और भगवान भी तो खुद अपनी दयालुता के लिए और मर्सी के लिए जाने जाते हैं। Therefore Jew although you ask for justice I ask you to be merciful जबकि यहूदी तुम खुद भी न्याय के लिए कह रहे हो तो मैं तुम्हें दयालु होने के लिए पूछता हूँ। Shylock would not listen Shylock कुछ भी नहीं सुनता है। He could think of nothing but revenge वो कुछ भी नहीं सोचता केवल बदले के। And he refuse to take the money Bassanio offered और बसानियो जो उसे पैसा दे रहा था, उसे उस पैसे को लेने से भी वो इनकार कर देता है। Although Bassanio said he would give him ten time the sum he owed वो बसानियो उसे इतना तक भी कह देता है कि मैं तुझे दस गुना ज़्यादा पैसा दूँगा जो तुमने दे रखा है, लेकिन तुम एंटोनियो का मांस मत लो। Come Shylock said the lawyer patiently be merciful अब जो लॉयर था, वकील था, उसने बहुत ही धीरता के साथ धीरज धरते हुए कहा कि साइलोक यहाँ आओ बी मर्सीफुल दयालु बनो। Take three times the sum and let me tear up the promise उसने कहा कि जो तुमने पैसा दे रखा है, उसे तीन गुना ज़्यादा पैसा तुम ले लो और मुझे जो तुमने ये प्रोमिस का कागज़ लिखवा रखा है, इसको मुझे फाड़ने दो। साइलोक स्टिल रिफ्यूज साइलोक मना कर देता है and the lawyer had to admit that his claim was right और वकील भी ये बात स्वीकार कर लेता है कि जो उसने क्लेम किया है, जो दावा किया है, वो बिल्कुल सही है। According to the law of Venice Venice के कानून के नियमों के according he also said that if the Jew Would not be merciful. उसने ये भी कहा कि यदि ये जो यहूदी है वो दयालु नहीं होता है, Antonio must give him his pound of flesh, तो एंटोनियो को उसे अपना एक पौंड मांस देना ही पड़ेगा। A wise man to judgement, एक दयालु आदमी निर्णय करता है। O wise young man how I admire you, कि दयालु व्यक्ति मैं तुम्हारी कैसे प्रशंसा करूं। क्राइड साइलोक, साइलोक चिल्लाता है, bringing out his knife again, और वो फिर से अपने चाकू को निकाल लेता है। You must prepare yourself for the knife, the lawyer said to Antonio. Antonio को वकील ने कहा कि तुम अपने आप को इस चाकू के लिए तैयार कर लो। O noble man, O wonderful young man, cried Shylock. Shylock चिल्लाया कि हे दयालु आदमी, हे अद्भुत young man. Come open up your coat, said the lawyer. वकील ने उसे कहा कि तुम अपना कोट खोलो। Yes yes, his coat nearest to heart, noble man, said Shylock, feeling the sharp edge of his knife. उसने जो चाकू की धार लगा रखी थी उस चाकू के ऊपर उसको फील करके देखता है कि वो कितना तेज है, और वो कहता है कि हाँ हाँ, जो तुम्हारे दिल के पास, जो तुमने कोट पहन रखा है, दिल के पास जो हार्ट के पास वाली जगह है वहाँ से तुम खोलो। Are there balance here to weigh the flesh, asked the young lawyer. अब जो युवा वकील था उसने पूछा क्या तुमने कोई जो मांस है उसको नापने के लिए, उसको बैलेंस करने के लिए कोई वेट मशीन ला रखी है? I have them ready, मैं बिल्कुल तैयार हूँ, आंसर्ड साइलोक। साइलोक ने कहा, it means उसका क्या था कि उसने जो तराजू है वो ला रखा है। Have you called a doctor, क्या तुमने डॉक्टर को बुलाया? To stop his wound in case he bleeds to death, कि अगर तुमने इसका मांस काटा, मांस काटने के बाद अगर इसको ब्लड आया तो क्या तुमने डॉक्टर को बुलाया है कि अगर ये मर गया तो? नो सेड साइलोक। साइलोक ने कहा नहीं। This is not written in the letter, ऐसा पत्र में कुछ भी नहीं लिखा गया है। The young lawyer asked Antonio if he had anything to say. जो यंग लॉयर होता है वो वकील, जो वकील था वो एंटोनियो से कहता है कि if he had anything to say, क्या वो इसके बारे में कुछ कहना चाहता है। Antonio told Bassanio that he loved him greatly.
एंटोनियो ने कहा कि वो बसानियो से बहुत ज़्यादा प्यार करता है and was glad to die for his sake और उसके लिए उसे मरने में भी कोई हर्ज नहीं है। And then he said goodbye और उसके बाद वो अपने दोस्त बसानियो को क्या कह देता है? अलविदा कह देता है। A pound of this merchant's flesh is yours इस व्यापारी का एक पौंड मांस तुम्हारा said the lawyer to Shylock lawyer जो वकील था, उसने साइलोक से कहा the court agrees ये पूरा कोर्ट सहमत है and the law admit it और जो नियम है, जो कानून है, वो भी इसे स्वीकार करता है। Most rightful lawyer said the delighted Jew यहूदी ने खुश होते हुए कहा कि तुम बिल्कुल सही कह रहे हो। वो वकील से कहता है कि वकील तुम बिल्कुल सही कह रहे हो। And I must cut this flesh from near his heart और मुझे जो मांस काटना है वो कहाँ से काटना है? वो इसके हार्ट के पास से काटना है। The law admit it and the court agree जो नियम है, कानून है, वो इसे स्वीकार करता है और जो कोर्ट है वो भी इस चीज़ से सहमत है। Most learned lawyer said Shylock. Shylock ने कहा कि तुम बहुत अच्छे शिक्षित वकील हो। Come Antonio prepare yourself कि एंटोनियो यहाँ आओ और अपने आप को तैयार करो। Wait a little थोड़ा सा इंतजार करो सेड the lawyer वकील ने कहा। There is something else यहाँ पर कुछ और भी है। This letter does not promise you one drop of blood कि ये जो लेटर है, इसके अंदर कहीं भी ऐसा प्रॉमिस नहीं किया गया है कि you one drop of blood कि तुम इसकी एक बूंद खून की भी गिराओगे। Take your pound of flesh तुम अपना मांस का एक पाउंड ले लो। But if you spill even one drop of blood you must give all your money and possessions to the state कि अगर तुमने मांस काटने के बाद इसका एक भी बूंद का कतरा नीचे गिराया, कि अगर इसका खून का एक भी बूंद नीचे गिरती है तो तुम्हारा सारा पैसा और तुम्हारी जो पोजीशन है वो स्टेट को चली जाएगी। Now it was Gratiano turn to praise the lawyer. O learned lawyer he cried. अब जो ग्रेटनियो है वो क्या करता है, उस जो वकील है उसकी बड़ी प्रशंसा करता है और जोर से चिल्लाता है कि शिक्षित जो बहुत ज़्यादा नॉलेज वाला है, लर्न लॉयर है, और वो जोर से चिल्लाकर ये बात कहता है, लिसन साइलोक, साइलोक सुनो, what the learned lawyer just said, कि जो ये शिक्षित वकील है इसने क्या कहा है। You ask for justice, तुमने न्याय के लिए पूछा, and you shall have it, और तुम्हें न्याय मिल रहा है।
Then cried Shylock hesitantly, give me the money Bassanio. लेकिन शाइलॉक ने थोड़ी देर के लिए सोचा और हेजिटेट होते हुए उसने कहा कि नहीं, मुझे इसका मांस नहीं चाहिए, मुझे बसानियो तुम पैसे दे दो। Give me three times what Antonio owes me, कि तुम जो पैसा एंटोनियो ने मुझसे लिया है उसका तीन गुना ज़्यादा पैसा तुम मुझे दे दो। एज you said, जैसा कि तुमने कहा था, you would, कि तुम करोगे। No so fast said the lawyer, वकील ने कहा नहीं, इतनी जल्दी नहीं। You have already refuse the money, तुमने पैसे लेने से तो पहले ही इनकार कर दिया है। You shall have justice, तुम्हें तो केवल न्याय चाहिए, एंड नथिंग एल्स, और इसके अलावा कुछ भी नहीं चाहिए। फाइनली शेकिंग विद एंगर, अंत में गुस्से से हिलते हुए, the old Jew asked, बूढ़े यहूदी ने पूछा, फॉर the money, पैसों के लिए, ही हैड लेंट बसानियो, जो उसने बसानियो को दिए थे, एंड नो मोर, और इससे ज़्यादा कुछ नहीं। But the lawyer refuse him, परंतु लॉयर ने, वकील ने उसे मना कर दिया। And we have not finished yet, he continued, उसने आगे कहा कि अभी तक सब कुछ ख़त्म नहीं हुआ है। यू, तुम, शाइलॉक आर अ जू, तुम क्या हो, एक यहूदी हो। According to the law of Venice, Venice के नियम के according, if anyone who is not himself a citizen of Venice, कि अगर कोई इंसान खुद वेनिस का नागरिक नहीं है, tries to take the life of a true citizen, कि वो क्या नहीं कर सकता, किसी भी ट्रू सिटीजन मतलब जो सच्चा नागरिक है उससे बदला नहीं ले सकता। He must be put to death and his money and property must be shared equally between the state and the man he has tried to kill. अब वकील ने बहुत ही चतुराई के साथ कहा कि अगर कोई भी खुद वेनिस का अगर सिटीजन नहीं है और वो रियल के सिटीजन को मार देता है तो उसका जो पैसा है, उसकी जो प्रॉपर्टी है, वो स्टेट में और उस व्यक्ति के बीच में जिसको वो मारता है उनके बीच में बराबर बराबर बांट दी जाएगी। You are not a citizen of Venice, और तुम वेनिस के नागरिक नहीं हो। And you have tried to kill Antonio, और तुमने एंटोनियो को मारने की कोशिश की है। The duke must decide on your punishment, और जो ड्यूक है वो अब तुम्हें सजा देने के लिए, मतलब वो क्या कर सकते हैं, अब तुम्हें सजा दे सकते हैं, वो निर्णय ले सकते हैं।
I shall show you more mercy than you show to Antonio said the Duke. Duke ने उसे कहा कि मैंने तुम्हें कहा था कि एंटोनियो के प्रति दया दिखाओ। टू the frightened जू, और ये सब कुछ सुनकर जो यहूदी होता है वो क्या हो जाता है, डर जाता है। I give you I give you your life, मैं तुम्हें तुम्हारा जीवन देता हूँ, but your money must be given to Antonio and the state. परंतु जो तुम्हारा पैसा है वो एंटोनियो को और इस स्टेट को मिल जाएगा। Shylock was a defeated man. Shylock क्या हो जाता है, डिफीटेड मीन्स ऐसा हो जाता है कि वो बिल्कुल हार जाता है। तो साइलॉक बिल्कुल हार जाता है। What could he a money lender do if all his money is taken from he, कि एक जो मनी लेंडर है, जो साहूकार है, वो क्या करेगा अगर उसका धन वापस ले लिया जाएगा। Take my life as well he cried bitterly. वो बहुत ही कड़वे अंदाज में चिल्लाया, मुझे मेरा जीवन दे दो। You take my life, तुम मेरा जीवन ले लो। Anyway if you take the means by which I live, मतलब if you take, अगर तुम ले लेते हो, मीन्स इसका मतलब ये है कि जो तुम मेरे पास जो सब कुछ है अगर वो तुम ले लेते हो तो फिर मेरा जीवन क्या है, तो तुम मेरा जीवन भी ले लो। The young lawyer turn to Antonio and said, अब जो यंग लॉयर होता है वो एंटोनियो की तरफ मुड़ता है और उससे कहता है, what mercy can you offer him Antonio, कि एंटोनियो तुम किस तरीके की दया दर्शाओगे इस पे। And the kind heart kind hearted Antonio pitying the broken old man said gently. अब जो दयालु हृदय वाला एंटोनियो था उसने बूढ़े आदमी पे दया दिखाते हुए कहा, सेड जेंटली, बहुत ही भद्रता के साथ कहा, let him keep my share of the property put on one condition when he died. कि उसने कहा कि ये जो इसकी प्रॉपर्टी है, my share of the property, जो मेरा हिस्सा है वो प्रॉपर्टी इसे दी दे दी जाए, परंतु एक ही शर्त पे इसे दी दे दी जाएगी कि when he dies, कि जब ये मरेगा, he must leave all his possessions to his daughter Jessica and her husband. कि वो जो भी पैसा है, जो भी उसकी पोजीशन है, वो अपनी बेटी जेसिका और उसके पति के लिए छोड़ देगा।
Are you content Shylock, what do you say, asked the lawyer. वकील ने उससे पूछा कि साइलॉक क्या तुम इसके लिए तैयार हो, तुम क्या कहना चाहते हो? I am content, हाँ मैं इसके लिए तैयार हूँ। सेड साइलॉक, साइलॉक ने कहा। एंड now, और अब, आई प्रे, मैं प्रार्थना करता हूँ, give me leave to go, मुझे जाने दो। I am not well, मैं ठीक नहीं हूँ। सेंड मी द पेपर्स, मेरे पास कागज़ भिजवा देना। And I will sign them, मैं और उनको साइन कर दूंगा। And the old Jew left the court, और बूढ़े यहूदी ने कोर्ट को छोड़ दिया। Antonio and Bassanio were full of gratitude for the clever young lawyer. अब एंटोनियो और बसेनियो क्या होते हैं, बहुत ज़्यादा ग्रेटिट्यूड हो जाते हैं उस वकील के प्रति जो इतना ज़्यादा चतुर था। And ask him to accept the money, और वो उसे वो पैसा देने के लिए कहते हैं कि तुम्हें ये पैसा स्वीकार करना पड़ेगा। That Shylock had lent Bassanio, जो पैसा साइलॉक ने बसेनियो को दिया था वही पैसा वो लोग वकील को दे रहे थे। But the lawyer would not take it, परंतु लॉयर ने इसे लेने से मना कर दिया। Saying he was well paid by their contentment, और उसने कहा कि नहीं, वो इन ऑलरेडी ही उनकी संतुष्टि से इसको ले चुका है। मतलब जो एंटोनियो है और बसेनियो है वो जिस चीज़ से संतुष्ट हो गए और वो उसे ऑफर करते हैं वो इसी चीज़ में खुश हो जाता है और वो इसे पैसे तो लेने से मना कर देता है। ये है आपका चैप्टर। इसके बाद इसके नेक्स्ट पार्ट में हम करेंगे इसके कंप्रीहेंशन को। प्लीज़ वीडियो को शेयर करें, लाइक करें एंड कमेंट करें।